अनुपमा की कहानी हमेशा की तरह अपने ट्रैक पर ही चल रही है, लेकिन इस बार यह दर्शकों को बांध कर नहीं रख पा रहा है। ऐसे में शो की टीआरपी हर दिन गिरती जा रही है। अब आने वाले एपिसोड में हम देखेंगे कि शो की शुरुआत होगी मालती देवी और बरखा से, जो अनुपमा और शाह परिवार की बुराई कर रही होंगी, लेकिन अनुज दोनों की बातें सुन लेगा और उन्हें सुना देगा। इसी बीच छोटी अनु उसके पास आएगी और कहेगी कि उसे कुछ ठीक महसूस नहीं हो रहा। अनुज देखेगा कि छोटी अनु को बुखार है और वह अनुपमा के बुलाने की जिद करेगी, जबकि अनुपमा शाह हाउस में काम कर रही होगी। वह रसोई में काम करने के साथ साथ फोन पर ही ऑफिस का काफ़ी भी मैनेज करेगी। इसी बीच अनुज भी अनुपमा को कॉल करके बताएगा कि अनु को तेज बुखार हो रहा है और वह जल्दी घर आ जाए। बापूजी सुनेंगे तो कहेंगे कि वो यहाँ संभाल लेना, उसे घर जाकर अनु का ध्यान रखना चाहिए। अनुपमा जैसे ही घर जाएगी, अनु रोते हुए उसके गले लग जाएगी। अनुपमा घर जाकर अनुज से कहेगी कि किंजल और तोशु जा चुके हैं, काव्या प्रेग्नेंट है। ऐसे में बापूजी अकेले कैसे सब कुछ मैनेज करेंगे? ऐसे में मालती देवी कहे कि डिम्पी को वापस घर भेज देना चाहिए, लेकिन अनुपमा कहेगी कि वो भी तो प्रेग्नेंट है। इस बीच अधिक पाखी को जाने के लिए कहेगा। अनुपमा और अनुज भी उसकी बात से सहमत होंगे, लेकिन पाखी का चेहरा उतर जाएगा। पाखी साफ मना कर देगी और कहेगी कि वह उस घर की बहू मैं हूँ या डिम्पी। इस बात पर अनुपमा भड़क जाएगी। इसके बाद पाखी भी गुस्से में शाह हाउस चली जाएगी। हालांकि वहां जाकर वह कोई काम करने की बजाय हेडफोन लगाकर आराम से सोफे पर बैठ जाएगी। काव्या उसे आवाज देगी तो वह सुनेगी ही नहीं। वहीं किचन में दूध उबलने वाला होगा, जिस पर डिम्पी की नज़र पड़ जाएगी। इसके बाद वह गुस्से में पाखी का हेडफोन खींचकर निकाल देगी और दोनों के बीच बहस हो जाएगी। बापूजी भी पाखी को घर जाने के लिए कह देंगे। आगे दिखाया जाएगा कि बा बाथरूम जाने के लिए बा काव्या और डिम्पी को आवाज देगी, लेकिन कोई सुनेगा नहीं। इसके बाद बापूजी खुद ही बा की मदद करेंगे। वह जैसे ही बा को उठाएंगे दोनों गिर पड़ेंगे। इसके बाद भी दोनों को कोई उठाने नहीं आएगा। दूसरी ओर पाखी रोती हुई कपाड़िया हाउस जाएगी और डिम्पी की गलती बताकर सारी बात बताएगी। बा बापूजी को भी हार कर अनुपमा को ही कॉल करके बताना पड़ेगा कि वह गिर गए हैं और उन्हें उसकी जरूरत है। वहीं छोटी अनु अनुपमा को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है।
फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।